सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली सुरू करते हैं इस बीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस बीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि शाओमी ने अपनी लेटेस्ट स्मार्ट वाच को यूरोपियन मार्केट में लॉंच कर दिया है कमपनी ने इस वाच के साथ MI65W Fast Charger भी पेश किया है इन दोनों डिवाइस के साथ MI10T, MI10T Pro और MI10T Lite को भी लॉंच किया गया MI वाच में अमोल्ड डिस्प्ले दी गई है इसके अलाबर इस वाच में 117 Exercise Modes है MI वाच में GPS का सपोर्ट भी दिया गया है साथ ही इसकी बैटरी को लेगर कमपनी ने दावा किया है कि इसका बैक अप 16 डेज का होगा इस वाच की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 99 यूरो यानि करीब 8500 इंडियन रुपीज रखी गई है यह वाच एक ही साइज में मिलेगी लेकिन स्ट्रैप्स के लिए 6 कलर ओप्शन मिलेंगे इंडिया में इस वाच की लॉंचिंग को लेकर फिलाल कोई इंफर्मिशन नहीं आई है जैसे ही इंडिया में लॉंच हो जाएगी हम आपको बता देंगे MI वाच में 1.39 इंच की अमोल्ड डिस्पले दी गई है जिस पर कॉर्णिंग गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है कंपनी का दावा है कि इस वाच की बैटरी महस 2 घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी इस वाच में sleep tracker, heart rate monitor, blood oxygen tracker, air pressure sensor जैसे features दिये गए है MI वाच में 100 से जादा watch face का support दिया गया है वाच से ही आप phone के camera को भी control कर सकते हैं इसके अलाबा watch में music control जैसे features भी दिये गए है MI वाच का weight 32 gram है तो यानि ये काफी light weight watch है इंडिया में फिलाल launch नहीं हुई है जैसे ही launch हो जाएगी हम आपको बता देंगे तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी type की और tech वीडियो दिखना चाहते हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़र है हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस उजाफ सेशन देना चाहते हैं और कुछ पूछना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिलकुल ना भूलें इस बीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई बीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस बीडियो थैंक्स